दिल्ली में फ्री सफर योजना से नाखुश मेट्रोमैन, पीएम मोदी को लिखा पत्र। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल द्वारा दिल्ली मेट्रो में महिलाओं के फ्री सफर की घोषणा किए जाने के बाद दिल्ली मेट्रो के पहले प्रबंधक निदेशक ई श्रीधरन ने इस पर असहमति जताई है। साथ ही उन्होंने केजरीवाल सरकार की इस पहल को मेट्रो के लिए नुकसानदायक भी बताया है। उन्होंने सुझाव दिया है कि मेट्रो में फ्री सफर करने की बजाय सब्सिडी की राशि सीधे लाभार्थियों के बैंक खाते में जमा की जाए। मेट्रो मैन के नाम से मशहूर श्रीधरन ने 10 जून को प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखकर केजरीवाल सरकार के इस फैसले पर असहमति जताई है। बताया जा रहा है कि श्रीधरन ने पत्र में कहा है कि अगर सरकार वास्तव में महिलाओं को मुफ्त यात्रा की सुविधा देना चाहती है तो इसके लिए मेट्रो की मौजूदा प्रणाली में कोई बदलाव न किया जाए, बल्कि इसकी जगह लाभार्थी को सब्सिडी की राशि सीधे उनके खातों में दी जाए। श्रीधरन ने कहा कि मेट्रो को व्यवस्थित तंत्र को बनाए रखने के लिए 2002 में मेट्रो सेवा शुरू होने के समय ही हमने किसी तरह की सब्सिडी नहीं देने का सैद्धांतिक फैसला किया था और तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने इसकी प्रशंसा की थी। इतना ही नहीं, अटल बिहारी जी ने भी उद्घाटन के समय खुद टिकट खरीदकर मेट्रो यात्रा कर इस बात का संदेश दिया था कि मेट्रो सेवा की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए ऐसा किया जाना जरूरी है। श्रीधरन का कहना है कि सब्सिडी देने की परंपरा से मेट्रो प्रबंधन को विदेशी एजेंसियों से लिए गए कर्ज को अदा करने में मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। उनका कहना है कि दिल्ली मेट्रो की इस प्रतिबद्धता का पालन देश के अन्य शहरों की मेट्रो सेवा द्वारा भी किया जाता है। अगर दिल्ली में मुफ्त यात्रा सेवा शुरू होगी तो ऐसी मांग अन्य शहरों में भी उठाई जाएगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.